हेलो दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं स्मोकी खटे कचालू हमें जरूरत है 1.5 kg कचालू, 2 teaspoon बुणी जवेत, 2 teaspoon नमक, 1 teaspoon लाल मिर्च, 1 teaspoon काला नमक, 1.5 teaspoon काली मिर्च, जरा सा दनिया, पुदीने के पत्ते एक बड़ा नीम्बू, हरी मिर्च और 50 ग्राम इंपली की अब हमने 1,5 kg कचालू को बॉइल करके काट लिया है इमली को विगो के उसकी पेस्ट तियार कर लिया है और दनिया, पुदीना और हरी मिर्च का पेस्ट तियार कर लिया है तो हम अपने सभी इंग्रिडियंट्स को कचालू में आड़ कर देंगे दनिये पुदिने हरी मर्च की पेस्ट, बुनी हुई अजवैन, नमक, लाल मिर्च, काला नमक, काली मिर्च, नीम्बू, और इमली का पेस्ट, और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे, अब हम इसको एक स्मोकी फ्रेवर देने के लिए कोईला गयास पर गरम करेंगे और उसे बने हुए कचालू के बीच में रट देंगे, अब हम इसको एक बून मस्टर ओयल एड करेंगे, और उसे दख देंगे, मिनिट के बाद हम डखन उठा देंगे, और कोईला निकाल देंगे, तो लीजिए हमारे खटे के चालू तयार है, आप इसे फैंबली के साथ इंजॉई करिए, पूनाइब के बार हमारे लीजिए, ट्र देंगे, ये अपने अज सब्सक्राइब देंगे अजिए उन्यूट कैस्ते छूल देंगे,